नमस्ते, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं Navbharat Times. ये लोग जिन्हें आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पढ़े लिखे हैं, हायर एजुकेटेड हैं, यंग हैं। इनका सपना अमेरिका जाकर वहां काम करना था। ये अमेरिका पहुंच भी गए, एजेंट्स को 25-25, 30-30 लाख रुपए चुकाकर। इनमें से कुछ ने अमेरिका में काम करना भी शुरू कर दिया, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि खूबसूरत जिंदगी की इनकी तमन्ना एक बुरे ख्वाब में तब्दील होने जा रही थी। अमेरिकी इमिग्रेशन अधिकारियों ने इन्हें अवैध रूप से अमेरिका में घुसने के आरोप में गिरफ्तार किया, अवैध प्रवासियों के लिए बने डिटेंशन सेंटर में कैद किया, 5 महीने डिटेंशन सेंटर में रखा और अब वापस भारत भेज दिया। ये कहानी है 145 भारतीयों की जो 20 नवंबर 2019 को नई दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर उतरे। इन्हें अवैध रूप से अमेरिका में घुसने की वजह से भारत डिपोर्ट किया गया है। रास्ते भर इनके हाथ पैर बंधे हुए थे जो प्लेन से उतरने के ठीक पहले खोले गए। अपने सपनों का पीछा करना इनके लिए जिल्लत का सबब बन गया। इनके चेहरों के तमाम भावों में से एक भाव राहत का भी है कि आखिरकार ये अपने वतन लौट आए। इनमें से ज्यादातर लोग Punjab और हरियाणा के रहने वाले हैं।
जैसे ही एजेंट ने बोला था हमें कि यहाँ से वहाँ जाना है, मैक्स अमेरि-, अमेरिका डायरेक्ट जा, जाते हैं यहाँ से। उन्होंने जंगलों के थ्रू भेजा हमें। उसके बाद जंगल में चले जी, दो हफ्ते कम से कम पंद्रह दिन बाद जंगल गए, मेक्सिको आके डिपोर्ट हो गए। मैंने अठारह लाख रुपए दे रखा है।
21 साल के सुखविंदर सिंह ने करीब एक साल बाद अपने हाथ से मोबाइल छुआ था। अपने पिता को फोन पर बताते हुए कि अगले 6 घंटे में वो घर पहुंच जाएंगे, सुखविंदर बुरी तरह सिसकने लगे। पिता को सुनकर बहुत धक्का लगा। उन्होंने पूछा कि अमेरिका में सब कुछ ठीक तो था ना? सुखविंदर कोई जवाब नहीं दे पाए। हरियाणा में रहने वाले अपने परिवार को ये बताते हुए सुखविंदर को बहुत शर्मिंदगी हुई कि अमेरिका के एरिजोना से उन्हें डिपोर्ट कर दिया गया है और वो दिल्ली आ चुके हैं। सुखविंदर ने डिसाइड किया कि घर जाने से पहले वो कुछ घंटे दिल्ली में अपने दोस्तों के साथ बिताएंगे। ये 145 लोग आईजीआई एयरपोर्ट से भीड़ के बीच से एक-एक करके निकल रहे थे, फटे कपड़ों और बिना फीतों वाले जूते पहने। इन 145 में से 3 लड़कियां हैं। इनके साथ प्लेन में डिपोर्ट किए गए 25 बांग्लादेशी भी थे, जिन्हें उतारने के लिए प्लेन कुछ देर ढाका में रुका था। 24 घंटे के सफर की थकान इनके चेहरों पर साफ दिख रही थी, लेकिन उससे पहले अमेरिका के डिटेंशन कैंपों में खाने पीने, सोने जगने को लेकर टॉर्चर जैसी पाबंदियों के चलते ये लोग बुरी तरह टूट चुके थे। इनमें से कुछ लोग क्वालिफाइड इंजीनियर हैं, लेकिन इनके पास नौकरी नहीं थी। अमेरिका पहुंचने के लिए इन्होंने एजेंट्स को 25-30 लाख रुपए अदा किए थे। उम्मीद थी कि अमेरिका में अच्छी नौकरी मिलेगी, लेकिन जाने का तरीका गलत था तो जिल्लत मिली।
5 महीने डिटेंशन सेंटर की कैद मिली। रमनदीप सिंह राहत की सांस लेते हुए बताते हैं, बहुत दिनों बाद किसी ने मुझे मेरे नाम से पुकारा है। इमिग्रेशन कैंपों में हमें हमारे नामों से नहीं बल्कि नंबरों से बुलाया जाता था। वहां हमारे साथ अपराधियों वाला सलूक होता था। कई दिनों तक भूखे भी रहना पड़ा क्योंकि खाने में कभी-कभी बीफ दिया जाता था जिसे हम धार्मिक वजहों से खा नहीं सकते थे। जसवीर सिंह कहते हैं, मेरा कज़न करीब 10 साल पहले अमेरिका गया था और वहां शानदार जिंदगी बिता रहा है। फेसबुक पर उसकी फोटोज देखकर मैंने भी तय किया कि मुझे अमेरिका जाना है, लेकिन अब मेरे पास परिवार का सामना करने की हिम्मत नहीं बची है। उन्हें कौन सा मुंह दिखाऊं? मैंने अपने पेरेंट्स को नहीं बताया है अभी कि मुझे डिपोर्ट कर दिया गया है। मैंने उनकी ज़िंदगी भर की सेविंग्स अमेरिका जाने के लिए खर्च कर दी। Punjab के गुरप्रीत सिंह एक और एग्जाम्पल हैं, मैकेनिकल इंजीनियर हैं। इन्होंने साल भर पहले घर छोड़ा था। अमेरिका के बुरे सपने के बारे में गुरप्रीत बताते हैं, कई दूसरे इंडियंस के साथ मुझे भी डिटेंशन सेंटर में रखा गया था। शुरुआत में कुछ हफ्तों तक तो हमें यह भी नहीं बताया गया कि हमें वहां रखा क्यों गया है। कई हफ्ते बाद बताया गया कि हमारे पास अमेरिका में एंट्री करने या वहां रुकने के सही डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। परमजीत सिंह बताते हैं, हम में से ज्यादातर के कपड़े या तो चोरी हो गए थे या उन्हें जब्त कर लिया गया था। हमें पहनने के लिए ट्रैक पैंट दिए गए थे, हमारे जूतों के फीते भी ले लिए गए थे। खाना खाने के लिए जब बुलाया जाता था उस समय अगर कोई सोया है या किसी और वजह से नहीं पहुंच पाया तो उसे पूरे दिन खाना नहीं दिया जाता था। बाकी लोगों को भी ऑर्डर दिए गए थे कि ऐसे लोगों के साथ अपना खाना न शेयर करें। अमेरिका मेक्सिको में तनातनी के बीच अवैध तरीके से घुसे तमाम भारतीय और दूसरे मुल्कों के लोग भी डिपोर्ट किए जा रहे हैं। इससे पहले मंगलवार को भी 311 भारतीयों को डिपोर्ट किया गया था जो दिल्ली के एयरपोर्ट पर उतरे थे। करनाल के रहने वाले 24 साल के राहुल यादव उसमें से एक हैं। बताते हैं, तापाचुला के यूएन इमिग्रेंट कैंप में रहना बहुत मुश्किल था। अमानवीय हालत में रहने की वजह से मेरे हाथ पर एक्जिमा हो गया था। कैंप में सिर्फ चावल और घुन लगे बीन्स ही खाने को मिलते थे। कैंप में हमें जानवरों या खूंखार अपराधियों की तरह रखा जाता था। राहुल बीएससी ग्रेजुएट हैं, जिन्होंने अमेरिका में नौकरी के लिए एजेंट को लाखों रुपए दिए थे। ये सपना तो पूरा नहीं हुआ। सफर टीन के कैंप में महीनों बिताने के साथ खत्म हुआ। डिपोर्ट किए गए ये 311 लोग मेक्सिको के ऑक्सा, बाजा कैलिफोर्निया, वेराक्रूज, चिपास, सोनारा और मेक्सिको सिटी में रह रहे थे। इनमें से ज़्यादातर Punjab और हरियाणा के हैं, वहीं कुछ गुजरात और जम्मू कश्मीर के भी हैं। ये बताते हैं कि इन्होंने एजेंट्स को 20 लाख तक की रकम चुकाई थी और इसके लिए अपनी ज़मीन जायदाद तक बेच दी थी। रवि यादव बताते हैं, कैंप में हमारे साथ जानवरों जैसा बर्ताव होता था। हमें तीन बाई तीन की जगह में रहना पड़ता था। हमें अफ्रीका, सीरिया और मिडिल ईस्ट से आए प्रवासियों के साथ जगह के लिए संघर्ष करना पड़ा। हरियाणा के अमित कुमार एक और एग्जाम्पल बताते हैं, अब मैं कभी भारत छोड़कर जाने के बारे में नहीं सोचूंगा। मैं अच्छी नौकरी के लिए देश से बाहर गया था। मुझे उम्मीद थी कि अमेरिका में अच्छी नौकरी मिलने के बाद मेरी सारी परेशानी दूर हो जाएगी। हम लोग कैंप से निकलने के लिए बेचैन थे। कुछ लोगों ने कैंप से भागने की कोशिश भी की। जंगलों के रास्ते भागने पर कुछ लोगों को सांप ने भी काट लिया था। इनमें से कई सरकार का शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें लग नहीं रहा था कि इनकी रिहाई के लिए सरकार कुछ करेगी। इनके पास ना तो पासपोर्ट थे, ना ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स थे। आखिरकार दिल्ली में कदम रखने के साथ इनकी ज़िंदगी का एक चैप्टर खत्म हुआ। यह है कहानी अमेरिका मेक्सिको से डिपोर्ट किए गए लोगों की। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Navbharat Times के साथ। हमारा ये वीडियो फेसबुक पर देखा हो तो पेज लाइक कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हम लोग जब भी कोई वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। शुक्रिया।